हेलो फ्रेंड्स दे डाइरी ओफ यंगल एना फ्रैंक चैप्टर ट्वेल शुरू करते हैं 6 डिसेंबर 1943 फिर से सेंट निकॉलस के दिन को मनाने का समय आ गया था लेकिन वो सेलिब्रेशन लास्ट इयर जितना कमाल का नहीं था आखिरकार मिस्टर फ्रैंक और एनी ने हर एक उस व्यक्ति के उपर हर एक उस परसन के उपर एक एक पोएम लिखने का डिसाइड किया जो उस सिक्रेट रूम में रहते थे एनी ने एक कप्ड़े धोने की एक बड़ी सी टोक्री ली और उसे उसके अंदर सभी के जूते रख दिये और सबको कहा कि छुपा दिये उसमें और सबको कहा गया कि आप इसमें से अपने जूते निकालो और जूते के अंदर उन्होंने वो पोएम और सबके स्वभाव के अनुसार सबके नेचर के रिगार्डि उससे ही मिलती जूती वो पोएम लिखी गई थी कि सब लोग कैसे है नेचर में तो इस तरह से पोएम लिखी गई थी और सबने अपने-पोएम पड़ी और सबको बहुत मज़ा है सब बहुत आसे 22nd December 1943 N.E. की तब्याट ठीक नहीं थी क्योंकि उसे फ्लू हो गया था उसे बहुत खासी आ रही थी खासी रोकने के लिए उसे कंबल में लपेट दिया गया उसे उन्हें डर था सभी लोगों को कि उसकी खासी कोई सुन लेगा उसकी खासी रोकने के लिए हर तरह की ट्रीटमेंट की गई बैप अभी भी ठीक नहीं थे और लेकिन उसकी बहन वो कुछ बहतर मैसूस कर रही थी सभी हनुका के लिए एक दूसरे के लिए कुछ न कुछ लेके आये थे गिफ्ट हलकी सी बारिश हो रही थी बादल भी गिरे हुए थे वो सभी बहुत ही सैड लग रहे थे बहुत ही डिप्रेशन में लग रहे थे क्योंकि वार खतम हो जाए ऐसी कोई भी निशानी लग नहीं रही थे ऐसे कोई आसर दिखनी रहे थे कि वार खतम होगा 24 डिसेंबर 1943 सिक्रेट रूम में एनी और बाकी के सभी लोग के दिमाग में उतल फुतल चल रही थी कभी वो अपने आपको बहुत ही उचा समझते थे बहुत ही बड़े लोग है ऐसे समझ रहे थे कभी कभी वो डिप्रेशन में चले जाते थी कभी एनी कभी कभी एनी दूसरे जो यहूदी थे उन बच्चों की तुलना में अपने आपको लखी मानती थी वो लेकिन वो बाहर ताजी हवा में साइकल चलाना नाचना सीटी बजाना और इंडिपेंडेंटली बहुत ही मतलब मैसूस ऐसा करना चाहती थी कि वो इंडिपेंडेंडेंट है उसे अक्सर उस मा की कमी भी लगती थी जो उसे सीरियसली नहीं रहे लगी थी 27 डिसेंबर 1943 एनी को क्रिस्मस गिफ्ट मिला बैप ने उसे एक बहुत ही डिलिश्यस क्रिस्मस केक बना के दिया जिसके उपर लिखा हुआ था पीस 1944 बैप ने बिस्किट्स का भी अरेंजमेंट किया हुआ था पीटर मार्गेट और एनी के लिए दही के डब्बे और बड़ों के लिए एक एक बियर की बातल थी कि 29 डिसंबर 20 43 एनीने दुबारा अपनी मा सौरी दुबार अपनी दादी और हैंड़ी अपनी दोस्त को सपने में देखा उसने अपनी दादी के बारे में जो सोचा था कि वह बहुत वफादार और अच्छी थी वह अपने किसी भी नाती पोते किसी का अप्मान नहीं होने देती थे, उसके सामने इंसल्ट वो नहीं होने देती वो एनी के साथ Miss Behavior अगर कोई करता भी था तो उसके बावजूद, एनी भी उसके साथ अपनी दादी के साथ कभी-कभी बुरा behavior करती थी लेकिन उसकी दादी हमेशा उसका साथ देती थी जब उसने हैंली के बारे में सोचा तो अपने आपको वो बहुत ही गिल्टी मैसुश करने लगी और भगवान को थैंक्यू कहा कि उसने ये अपने वो डिजर्ब तो नहीं करती कि उसे इतनी अच्छी दादी मिले और इतनी अच्छी दोस्त मिले फिर भी गौड ने उसे दिय क्यों बोल रही थी 30 डिसेंबर 1943 सिक्रेट रूम में अब बहुत जगड़े होने लगे थे कभी-कभी ये जगड़े केवल सिर्फ खाने को लेकर या फिर मिसेज वॉन डॉन के जो फनी थॉट्स थे उनके कारण होते थे पिछले कई मैनों से वो मीट मास सूप और पोटेटो सभी कुछ बाट रहे थे इस बार लेकिन इस बार बारी फ्राई पोटेटो की थी एनी को इच्छा थी कि वो पूरी तरह से इन सबसे अलग ही हो जाए सेकिंड जैन्ड्यूरी 1944 एनी के पास करने को वैसे कुछ नहीं था इसलिए उसने अपनी डायरी पढ़ी और उसने पढ़ा कि उसने अपने अपनी मजर के बारे में अपनी मा के बारे में काफी सारे नेगेटिव नेगेटिव थॉट्स लिखे हुए थे उसे ये पढ़कर उसको बहुत शौक लगा कि और सर्प्राइज भी हो गए कि उसने ये क्या लिख दिया है फिर उसने अपने आप को मनाया कि देखो उसकी मा उसे समझती नहीं है और एनी की फिलिंग्स को वो समझना भी नहीं चाहती है लेकिन जो भी है वो टाइम अप चला गया है इसलिए एनी को ज्यादा बुरा नहीं लगा है एनी एक बहुत ही ज्यादा इंटलिजिन्ट और उसकी मा लगातार उसे एक ही तरह की फिलिंग्स रखने वाली बन गई थी इसलिए उसने अपनी मा को उल्टा जवाब देना बन कर दिया और उसके बारे में अच्छा अच्छा बुलना शुरू कर दिया ताकि वो जो उनके उसकी मा के लिए वो जो बुरा सूचती है जो उसे अच्छा नहीं लगता है वो कुछ कम हो जाए और ये सारी बाते उसके मा के दिल तक ना पहुंचे और उसे बुरा ना लगे 6 जानिवारी 1944 एनी को ऐसास हुआ कि वो अपनी मा से एक फ्रेंडली बिहेवियर चाहती थी जो एक फ्रेंड की तरह करें जबकि उसकी मा की तरफ से उसे हमेशा एक मैचियोर और पुलाइट बिहेवियर वो करना चाहती थी एक बार एनी मा और उसकी मा और मार्गिट के साथ एक डेंटिस्ट के पास गई थी जब डेंटिस्ट का काम पूरा हो गया तब उसकी मा ने उसे वापस घर जाने को काम और जबकि उसकी मा और मार्गिट ने खरेदानी मतलब शॉपिंग के लिए जाने का डिसाइड कर लिया था एनी को ये विचार बिलकुल अच्छा नहीं लगा क्योंकि वो भी शॉपिंग के लिए जाना चाहती थी उसे वापस बेजने का कारण ये था कि एनी साइकल लेके आई थी एनी इतना नाराज हो गई कि उन्होंने सब की सामने उसकी मा को बहा बुला बूल दिया दूसरी बात जो उसने अपनी डायडिम में ये एकसपट की थी उसकी गलती एकसपट की थी कि वो अपने शरीर और दिमाग से भी काफी सारे चेंजी महसूस कर रही थी मतलब बॉड़ी से भी चेंजी हो रहे थे और दिमाग से भी अब उसके periods, hormones periods जो होते हैं, girls के वो एक teenage time में शुरू होते हैं वो अब शुरू हो गए थे और ये सारे secrets और ये सारी बात है जो उसे ज्यादा कुछ पता नहीं है, इसलिए वो अपनी मा से एक friendly behavior चाहती थी, कि वो अपनी मा को बताए और उसकी मा भी उसके बारे में कुछ बताए और उसे कुछ जानकारी दे 6 जन्यूरी 1944, एनी एक दोस्त चाहती थी, उसने इस रोल के लिए पीटर को चुना एक बार वो अपने एक बार वो उसके कमरे में गई पीटर के कमरे में, लेकिन उसे एक दोस्त की तरह बात करने की उसकी हिमत ही नहीं हुई वो अपने कमरे में वापस लोट गई और बहुत रोई उस रात उसने एक सपना देखा जिसमें वो खुद पीटर के साथ थी लेकिन पीटर वान डॉन के साथ नहीं पीट स्किप के साथ था जब वो जागी तो पीटर के गाल को अपने गाल के पास वो महसूस कर रही थी तब ही उसे अपनी आखों में लगातार जागता हुआ महसूस कर रही थी पीटर को पहले उसने अपनी दादी फिर नानी और फिर हैंली को सपने में देखा था लेकिन इस बार उसने पीटर को देखा पीटर की एक मानसिक चवी एक मेंटली एक दिमाग से एक इमेज बन चुकी थी और वो इमेज इतनी साफ थी इतनी क्लियर थी कि एनी को अब उसके फोटो की जरुवत नहीं पड़ती थी 7th January 1944 एनी को याद आता है कि कैसे वो शैली के चचेरे भाई एपी से बहुत प्यार करने लगे थी लेकिन बाद में उसे अहसास हुआ कि वो पूरी तरह से पीटर के प्यार में पागल थी वो पूरे आटम की सीजन में अपने पडोस में उसके साथ कुमा करती थी साल बीते और पीटर और और लड़कियों से मुलाकात करने लगा और इसी के गारण एनी को दूसरी लड़कियों से जलन होने लगी वो जैसे जैसे बड़ी होती गई उसे पीटर से और ज्यादा प्यार होने लगा वो पीटर के ज्यादा और किसी भी सब्जेक्ट में नहीं सोचती थी इतना ज्यादा वो अब पीटर के बारे में सोचने लगी थी 12 जैनिवारी 1944 बैप मियप और जैन बिमार पड़ गए बैप को बहुत बूरी तरह सर्दी लग गई थी जबकि बाकी दोनों को उसका पेट खराब था एनि हर शाम डान्स फॉर्म की प्रैक्टिस किया करती थी इसलिए यह सब करके वह अपने आपको बिजा रख बिजी रखी करते थी खुपिया जो जगा थी वह जो सीक्रेट रूम था उसमें हर लोग हर एक हर एक व्यक्ति A Cloudless Morning नाम की एक बुक पढ़ने में इंटरस्ट रखते थे यह बुक टीनेजर्स की प्राब्लम्स के सब्जेक्ट के बारे में थी सब्जेक्ट यह था कि टीनेजर्स इस एज में क्या-क्या प्राब्लम फेस करते हैं इस टॉपिक के उपर यह बुक्ति और सब को ये अच्छा लगता था मार्गिट की फिलिंग्स भी बेतर थी वो अच्छी दोस्त बनने लगी थी दूसरी तरफ एनी की मां सोचती थी कि उन जैसी कोई मां है इस दुनिया में जिसका अपनी बेटियों के साथ इतना अच्छा रिलेशन हो अच्छी अंडिस्टैनिंग हो लेकिन एनी यह सोच रही थी कि उसकी मां यह गलत सोच रही है एनी अक्सर पीटर के बारे में सोच ने लगी थी और पीटर के अलावा उसे सब्सक्रिट के सभी लोग मास मतलब मीट घी तेल और बाकी सारे सारी चीज़े उसने उन्होंने बाट ली थी वह अपने-अपने आलू फ्राइड करते रहते थे अब रिलेशन थोड़े बदल गए थे क्योंकि एनी की मा का बर्डे आ रहा था उन्हें मिस्टर कूगलर से कुछ ज्यादा ही शुगर मिली थी जिससे वांड़न फैमिली को बहुत ही जलन हुई क्योंकि इससे पहले उनके साथ ऐसी पॉलाइटनेस किसी ने नहीं दिखाई थी नाइटीन जैन्युवारी 1944 एनी पीटर के सपने देखती रही लेकिन उसके सपने अब थोड़े धुनले होने लगे थे उसे अपने फादर से मार्गेट के रिलेशन के अब बारे में थोड़ी जलन होने लगी थी लेकिन धीरे-धीरे यह फिलिंग्स कम हो गई क्योंकि वह उससे चोट नहीं पहुंचाना चाती तैंकि उसके फादर उसके साथ बहुत ही अच्छा यह वेर करते थे जबभी हूता algorithm करते थे लेकिन यहाद कर शलिब भी इसके पाप अच्छी तरह से बात करते थे तो एनियुक्त बुरा नहीं लगता था क्योंकि एनी उसके फादर के लव और उनके हग्स और उनकी किसिस को याद करके वो बहुत रोया करती थी उसकी माँ को ये वार के पहले की जो बिहेवियर था जो पहले की सोच थी इससे पहले ये वार से पहले एनी की मा को एक असली मौचा कॉफी आफिस से मिली और ये दिन उसके लिए बहुत अच्छा था 22nd January 1944 एनी को अपने सोचने के जो तरीके थे उसमें थोड़ा डिफरेंट दिखाए दिया और उसे थोड़ा परिवर्तन दिखाए दिया वो वांडान फैमिली के साथ होने वाले छोटे बड़े जगड़ों को अब अलग तरीके से देखने लगी उसे लगा कि सिर्फ वांडान फैमिली की गलती नहीं है कुछ गलती तो फैमिली की भी है ये सब कुछ सोचने का कारण ये भी था कि वो अब पीटर को बहुत ज्यादा प्यार करने लगी थी उसकी मा को मिस्स वांडॉन के साथ उसे लगता था कि उसकी मा को मिस्स वांडॉन के साथ इतना रूड नहीं होना चाहिए था 24 जानिवारी 1944 एक बहुत ही स्ट्रेंज बात हो गई उसे लगा कि लोग जो भी बाकी सारे लोग हैं और दुनिया में लोग सेक्स के बारे में ये चोरी चुपे बात क्यूं करते हैं और इतने डर डर के क्यूं बात करते हैं जबकि माने एनी से किसी भी लड़कों से बात सेक्स के बारे में डिस्कुशन ना हो उसके बारे में मना किया था पहले सही अगर वो इस सब्जेक्ट में कोई लड़का अगर एनी से बात शुरू भी करे तो उसकी माने कहा था कि तुम उसका जवाब ही मत दो वो sex के topic के उपर या तो book से या तो magazine से या तो picture से कुछ-कुछ जान रही थी Mrs. Wondon कभी भी Peter से इस topic के उपर बात नहीं करती थी कोई नहीं जानता था कि Peter sex जैसे topic के उपर कितनी जानकारी वो रखता है लेकिन एक दिन जब यह discussion हुआ तो Bosch वो यह बिल्ला था या Billy इस बात को लेकर चर्चा हो रही थी discussion हो रहा था तब Peter Annie को सीडियों से नीचे ले गया और उसके गुपतांग उसके links दिखा कर बताया कि वो एक बिल्ला था उन्होंने इस topic के उपर ज्यादा बात की लेकिन Annie को लगा कि इस topic के उपर Peter से एक normal discussion बिना मजाक वाला वो कर सकती है 26 January 1944 एनिको फैमिली ट्रीज जानने का बहुत इंटरेस्ट था उसे अपना संडे सिनेमा और बाकी के एक्टर और एक्ट्रेस के के पोस्टर्स और पिक्चर्स देखने में वो ज्यादा बिजी रहती थी हर मंडे को मिस्टर कूगलर उसके लिए सिनेमा और थीटर नाम की एक मेगजीन लाया करते थे दूसरों को लगता था कि ये बिकार का खर्चा है लेकिन इस मेगजीन पढ़ने के बाद एनिका सिनेमा और प्लेज नाटकों के विशे में काफी नौलेज बढ़ने लगा था वो नए नए तरीकों से बाल बनाने लगी लेकिन जब सब लोग उस एस स्टाइल के उपर जब अपने सजेशन्स अपने व्यूज देते थे ये सुनकर वो बिचारे निराश हो जाती थी और वही अपने पुराने टेपिकल गुंगराले बाल वैसे कर देते थी 28 जनुवारी 1944 एनी की मा और मिसिस वांडाउन अकसर अपने बच्पन की बाते किया करती थी एनी को ये बात बहुत ही बोरिंग लगती थी जैन और मिस्टर क्लिवन को उन लोगों की सब्जेक्ट को जो सिक्रिट बाते जानने में बहुत अच्छा लगता था उनकी बात तो डेली रूटीन बन गए थे ऐसे बात करना बहुत स्टरगल करने वाले जो ग्रूप थे जैसे की प्री नेदरलेंड जो उनके नकली आइडेन्टिफ्केशन आइडेन्टी कार्ड बनाने का जो एरेजमेंट करते थे चिपे हुए इन सारे लोगों के उपर बहुत देया आती थी और आश्चरिय भी होता था और अच्छा भी लगता था कि दूसरों की ये जो हेल्प करते हैं वो दूसरों की हेल्प करने के लिए अपने अपनी लाइफ वो कितनी खत्रे में डाल रहे हैं कई लोग और भी बात हुए गई कि म क्लाब्रेशन के बारे में एक लेटर था ज्यादा कुछ इंट्रेस्टेट तो नहीं था 30 जनुवारी 1944 ये संडे का दिन था एनिको हमेशा ये बूरिंग लगता था वो सीडियों से नीचे अंधरे में बिलकुल अखे ले गई वो सीडियों से उपर मुहाने जो लब सर नि फाइटर प्लेंज इधर उदर ऊड़ रहे थे उसे डर नहीं लगा उसने उपर नज़र उठा कर स्काई को देखकर आकाश को देखकर गोड को थैंक यू कहा और कंप्लेंड भी की वो सिर्फ इतना चिला ना चाहती थी कि मुझे अकेला छोड़ दो मैं जीने चाहती हूँ कर दो